आदि पुरुष की जोरदार बेइज्जती होने के बाद उसका ट्रेलर आ चुका है। क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या इंप्रूवमेंट हुई है, उसी के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलो चलते हैं वीडियो की ओर। आदि पुरुष में क्या खास है, सिर्फ दो चीज़ें सिंपल वे में समझते हैं। पहला, रामायण और श्री राम की कहानी और दूसरा प्रभास। तो पहले बात कर लेते हैं प्रभास की। प्रभास को ज़्यादातर लोग बाहुबली से जानते हैं, लोग उनके बाहुबली वाले अवतार के फ़ैन हैं और वो एक फिक्शनल मास मूवी थी जिसे डायरेक्टर राजामौली सर ने कमाल और ख़तरनाक तरीके से हमारे बीच लाए। पैन इंडिया उसी मूवी से स्टार्ट हुआ था, वरना हम आज भी बॉलीवुड की टट्टी में अटके रहते हैं। आज भी सारे इंडियन डायरेक्टर उसी फिल्म के स्टाइल को कॉपी करने में लगे हुए हैं, पर यही वो गलती कर देते हैं। हर मूवी की स्टोरी अलग होती है और स्टोरी से स्टाइल भी चेंज होता है और स्टाइल कॉपी करने के चक्कर में मूवी की बैंड बज जाती है। और यहीं पर गलती कर दी अपने ओम राव सर ने और अपना फर्स्ट पॉइंट भी यही है। बाहुबली एक फिक्शनल फिल्म थी, उसकी कंपेयर किसी से नहीं होना था, पर आदि पुरुष को रामायण से कंपेयर ज़रूर किया जाएगा। आपकी छोटी छोटी गलती भी लोग ढूंढ ढूंढ के निकालेंगे। इस फिल्म में प्रभास के इस लुक में कोई खराबी नहीं है, ये लुक बाहुबली के लिए हंड्रेड परसेंट सही है, पर जब बात प्रभु श्री राम की होगी तो लोगों को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगने वाला है। रीज़न क्या है? रीज़न तो बहुत सारे हैं, पर सबसे बड़ा रीज़न ये है, ये लुक, गेटअप और चेहरा, जिसे हम बचपन से देखते हुए आ रहे हैं। जब रामानंद सागर की रामायण बनाई गई थी तो लोग अरुण गोविल सर के भक्त हो गए थे। उन्हें देखने के बाद लोगों को लगता था कि हमारे श्री राम भी ऐसे ही होंगे। उनके शांतचित्त एक्टिंग को देखने पर उन्हें उनमें प्रभु राम दिखाई देते थे। और अब आप अचानक श्री राम को आप गुस्से में दिखाओगे, एंग्री यंग मैन टाइप, तो ये नहीं चलेगा पब्लिक के बीच, क्योंकि वो जानते हैं कि उनके श्री राम कैसे हैं। पब्लिक के मन में एक प्रभु श्री राम की छवि बन चुकी है, जिसे आप किसी और रूप में दिखाना चाहोगे तो वो उन्हें पसंद कभी नहीं आएगा और वो उसका विरोध करेंगे। गुस्से में भी शांत रहना और डायलॉग बोलते समय जो चेहरे पर एक स्माइल और चमक होना ही प्रभु श्री राम जी को हम इंसानों से अलग करता है, और आपने उसे ही गुस्से में बदल दिया। वो भगवान हैं, उनमें गुस्सा नहीं, शांति दिखाने की ज़रूरत थी, पर इतनी सी बात आप समझ नहीं पाए। पर आदि पुरुष जैसे मूवी को रॉ ना रखते हुए बाहुबली जैसे मास मूवी बनाने के चक्कर में बर्बाद कर दिया डायरेक्टर ने। लोग जिसे इस मूवी की सबसे बड़ी नेगेटिव पॉइंट बता रहे थे, दरअसल वो इस मूवी के मेकर के लिए एक वरदान साबित हुई। नेगेटिव ही भले, पर एडवर्टाइजिंग भरपूर हो गई। बात करें इस मूवी की C G I, V F X, two D या थ्री डी की, तो इंडिया में नाइन्टी परसेंट लोगों को इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लोगों को चाहिए रामायण वाली फील और रामायण की कहानी और उनके favourite star Prabhas. V F X two D या थ्री डी का सिर्फ हवा है, इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा मूवी को। वी एफ एक्स की वजह से मूवी ना तो चलेगी ना तो पिटेगी। ज़रूरत है इमोशन की, जो हमें रामायण और श्री राम से जोड़ती है, जो कि इसमें गायब है। ये सिर्फ एक मास मूवी बन के रह जाने वाली है और यही कारण होगा कि इस मूवी को नॉर्थ इंडिया कनेक्ट नहीं कर पाएगा।
क्योंकि रामायण वाला इमोशन नहीं है और नॉर्थ इंडिया की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में कमी आएगी। पर इसी के उलट साउथ इंडिया में प्रभास के फ़ैन काफ़ी एक्साइटेड हैं, ना कि मूवी की स्टोरी के लिए बल्कि एक मास मूवी के रूप में इसमें प्रभास को देखने के लिए वहाँ हाउसफुल होने वाला है। आदि पुरुष से उम्मीद थी 1500 करोड़ की कलेक्शन की, अगर ये इसमें चूक जाती है तो इसमें प्रभास की कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि किसी भी फिल्म की कैरेक्टर का लुक या डायलॉग में एक्टर की गलती नहीं होती है, बल्कि इसके लिए फिल्म के डायरेक्टर को जिम्मेवार होते हैं। इस फिल्म के डायरेक्टर ने मास फिल्म बनाने के चक्कर में रामायण जैसे सब्जेक्ट को इग्नोर कर दिया। इस मूवी में वन मैन आर्मी का काम कुछ करेगा तो वो है मूवी का म्यूजिक। म्यूजिक बड़ा दमदार लग रहा है, ये अकेले ही मूवी में चार चांद लगाए हुए हैं। जय श्री राम के नारे पूरे देश में गूंज उठेगा, इसमें कोई शक नहीं है। फिल्म के लिए डायलॉग लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि डायलॉग राइटिंग का खजाना भरा पड़ा हुआ है। रामायण सबको पता है, रामायण में जो लिखा है उसे कॉपी करना है और इसीलिए इस फिल्म के डायलॉग में दम है। कृति सेनन को बहुत कम दिखाया गया है, उन्हें और दिखाना चाहिए क्योंकि ट्रेलर को वो एक अलग ही गॉडली हाईलाइट दे रही हैं। स्टोरी में सस्पेंस बनाने के लिए रावण को बहुत ज़्यादा नहीं दिखा रहे हैं। ट्रेलर में I wish कुछ अच्छा रिजल्ट निकले। हनुमान जी फिल्म के लिए हाईलाइट होने वाले हैं। सब कुछ सही लगा पर मुझे पर्सनली उनका दाढ़ी पसंद नहीं आई, काश उसे चेंज कर दिए होते। क्लियर बात करूंगा, मुझे ऐसा लगता है आदि पुरुष को सोशल मीडिया पर भले ही कितना भी ट्रोल किया जाए पर बॉक्स ऑफिस पर बेइज्जती नहीं होने देगी ये मूवी। हाँ, ये हो सकता है कि जितना उम्मीद थी उतना पैसा ना कमा पाए क्योंकि मूवी में रामायण मिसिंग है। आप लोग सच बताओ कैसा लगा फिल्म का ट्रेलर, क्या लगता है मूवी हिट होगी या फ्लॉप, कमेंट करके बताएं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाने से पहले सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, वंदे मातरम।